Hello guys, welcome back to study. This is Dheeraj Kumar. अभी हम बात करने वाले हैं इंडियन कोस्ट गार्ड के एग्जाम के preparation strategy को लेके कि अगली बार जो वैकेंसी आने वाली है, मैंने उसके बारे में बताया था कि किस मंथ में आएगी, जस्ट आपके जुलाई के एंड और अगस्त में आने वाली वैकेंसी, और उसके लिए preparation अभी से स्टार्ट कर देते थे। तो अपनी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। तो और एक चीज समझना आप यहाँ पे कि अगली बार जो वैकेंसी आएगी उसकी अगर आप preparation सोच रहे हो कि हम फॉर्म अप्लाई करके करेंगे तो फिर जिस तरीके से फिर फेल हुए हो ना, फिर फेल हो जाओगे। क्योंकि मैं हर बार कहता हूं कि जब भी कोई वैकेंसी आई तो वो preparation स्टार्ट करते हो, इसका मतलब कि आपकी preparation अधूरी रह जाएगी एग्जाम तक। आपको पता है कि वैकेंसी आने को है, फिक्स है कि आएगी आपकी, तो आप पहले से preparation शुरू कर दो, मतलब अभी से आप शुरू कर दो। चलो शुरू कर दोगे, बट अभी जो मैं आपको स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूं तो कंप्लीटली इसको फॉलो करो और एग्जाम तक करते रहो, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं पाएगा। इस बार बहुत सारे बच्चों, मतलब जो पढ़ाई हुए बच्चे अपने, बहुत सारों का रिजल्ट आया है। तो अभी बहुत सारे लोग पूछ रहे थे सर स्टेज 2 के बारे में कैसे अप्लाई करें, तो मैं उनको पर्सनली मैसेज कर करके सबको बता रहा हूँ। तो वो सारे स्टेज 2 के लिए भी कुछ अप्लाई, कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं, वो लोग कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप भी इस लिस्ट में आ जाओ कि आप भी कुछ टाइम के बाद मुझसे पूछोगे सर मैं भी स्टेज 2 के लिए किस तरीके से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करूं। मतलब स्टेज 1 क्लियर कर लो, मतलब रिटन क्लियर कर लो, फिर फिजिकल के लिए आपको बुलावा करेंगे ना, तो उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं। इसका मतलब यह है कि आपका स्टेज 1 क्लियर करना मैं आपको करवाना चाहता हूं, तो आप भी रेडी हो जाओ। चलो यहाँ पे हम कंप्लीटली कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, जो कि आपको कंप्लीटली यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे gd/db yantrik तीनों एग्जाम के लिए preparation strategy क्या होनी चाहिए, और इसको जो समझ लिया उसका सिलेक्शन रुकेगा नहीं, इस चीज की गारंटी ले लो। अब देखो ये सबसे बड़ी जो इंपॉर्टेंट चीज है अपने लिए स्ट्रेटजी के बारे में जब भी बात करते हैं हम, कि हमको 5 चीजों पे फोकस करना होता है: syllabus, previous year questions, important books, time table और यहाँ पे जो है दूसरा आपका बेस्ट टेस्ट सीरीज। ठीक है, अभी देखो गाइस यहाँ पे ये सब चीजें जो मैंने लिस्ट बनाई है आपको, ये कंप्लीटली क्या आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। बट हम क्या फोकस करते हैं किसी भी एग्जाम के preparation के टाइम पे कि उसकी वैकेंसी कितनी आती है, पिछली बार की कट ऑफ कितनी गई थी, ये वगैरह वगैरह फालतू की चीजों पे। अरे वैकेंसी क्या है उससे मतलब नहीं, आप इकलौते और आपको एक ही सीट चाहिए। कट ऑफ क्या गई थी उससे मतलब नहीं, हम सोचते कि हमारी कैटेगरी में पता करो, हम एससी से हैं और एसटी से हैं, ओबीसी से हैं, यूआर से हैं, ईडब्ल्यूएस से हैं, हमारी कैटेगरी के अकॉर्डिंग कट ऑफ क्या गई थी उसके अकॉर्डिंग preparation करेंगे। यही सबसे बड़ा रीजन है कि आप फेल हो जाते हो। हमको मैक्स से मैक्स स्कोर करना है, जब जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके अपने आप में डेली लाइफ में इंप्रूवमेंट करो। मान लो सेक्शन 1 आपका 60 मार्क्स का होता है, db gd yantrik तीनों के सेक्शन 1 जो है आपको 60 मार्क्स के वहां पे लिए जाते हैं। तो आप लोग ये सोचते हो ना कि कट ऑफ जाता है 49, 50, तो हमको तैयारी करना 49 का। नहीं भाई, जरूरी नहीं है कि पिछली बार 59 का था तो इस बार भी 59 ही जाएगा, सॉरी 49 ही जाएगा।
हो सकता है कि ज्यादा चले जाए। तो हमको कोशिश करना है कि अगर मेरा 40 या फिर मान लो 51 मार्क्स आ गया तो खुश नहीं हो जाना कि हमने पिछली बार का कट ऑफ क्लियर कर लिया। हमको यहाँ पे कोशिश करना है कि पिछली बार का कट ऑफ ही क्लियर कर लिया ना, मेरिट लिस्ट में थोड़ी आ जाएंगे इतने मार्क्स से और स्कोर करते हैं भाई। हमको कोशिश करना है अगली बार फिर मतलब उसी टाइम से कि और भी जो चीजें छूटी हुई है उनको और भी थोड़ा अच्छा करें ताकि हम 55 करें। 55 आता है तो अपने को ईगो ले लेना है 55, फिर ये 5 क्वेश्चन क्यों छूट रहे मेरे से, वो भी नहीं छूटने चाहिए, मेरे को 60 स्कोर करना है। बस एक टारगेट बनाओ, 60 आउट ऑफ 60 नहीं स्कोर कर सकते चलो ठीक है, बट उसके नजदीक तो जा सकते हैं ना, तो ये अपना टारगेट है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे बात कर लेते हैं हम सिलेबस के बारे में, फिर previous year questions, important books, time table और बेस्ट टेस्ट सीरीज सबके बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, जो कि आपकी सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी होगी इन सभी चीजों के ऊपर। जब भी हम किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले हमको सिलेबस अच्छे से पता होना चाहिए, अदरवाइज कोई फायदा नहीं है। देखो हमको अगर जाना है अपने को, मान लो आप यूपी से हो, आपको दिल्ली जाना है, तो दो तीन चीजें पता होता है कि ट्रेन कौन से जाएगी, दिल्ली में हमको जाना कहाँ पे है, वहां का लोकेशन क्या है या एरिया क्या है, रूट क्या है, ये सभी चीजें पता होना चाहिए। वही जो सिलेबस काम करता है। आपको तैयारी करना है coast guard navik gd db yantrik का, हमको यही नहीं पता कि कौन सी ट्रेन, मतलब क्या क्या सब्जेक्ट आता है, कौन कौन सब्जेक्ट पढ़ना हमको, किस ट्रेन से जाना अपना सब्जेक्ट हो गया, उसका मतलब रूट क्या है भाई, मतलब किस किस जो है ना किस किस सब्जेक्ट से कितने मार्क्स आते हैं, लोकेशन क्या है, हमको कुछ पता ही नहीं है, तो फिर क्या घंटा एग्जाम क्रैक करेंगे हम, ठीक है। तो समझ लो सबसे पहला चीज है सिलेबस हमेशा आपके जहां पे पढ़ाई करते हो वहां पे चिपका के रख देना, हमको हमेशा पता चले कि इन इन टॉपिक्स पे बात करना है। अभी देखो सिलेबस जो है डेप्थ में मैं आपको telegram चैनल पे अपलोड कर दूंगा, telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में। मैं सिलेबस का ओवर भी बता देता हूं कि आपके 3 एग्जाम्स होते हैं, जैसा कि आपको पता है, gd db yantrik तीनों के अंदर, और तीनों के अंदर एक चीज सिमिलर होता है। देखो पेपर जो होता है ना आपका, जो जीडी वाले डीबी वाले होते हैं उनको सिर्फ सेक्शन 1 देना होता है, ये चीज आपको पता है। और ये जो सेक्शन 1 है डीबी जीडी yantrik तीनों को देना पड़ता है, लेकिन डीबी वालों को सेक्शन 1 के बाद कुछ नहीं देना होता है, जो 10th पास का होता है, ठीक है। 10th पास लेवल का एग्जाम है डोमेस्टिक ब्रांच, उसमें सिर्फ और सिर्फ सेक्शन 1 एग्जाम देना होता है। स्टेज 1 स्टेज 2 दूसरा चीज है, सेक्शन 1 सेक्शन 2 3 4 5 ये अलग चीज है। देखो स्टेज 1 जो होता है वो रिटन एग्जाम होता है जिसके अंदर सारे सेक्शंस आते हैं, मैं आपको क्लियरली बताऊं, ठीक है। चलो पहले सबसे पहले हम डीबी के बारे में बात कर ले, तो डीबी में आपको सिर्फ और सिर्फ रिटन टेस्ट में आपको सिर्फ सेक्शन 1 आता है, जो कि आपका 30 नंबर यूआर को, ईडब्ल्यूएस को, ओबीसी को लाना है आउट ऑफ 60। 60 नंबर के पेपर में 30 नंबर से कम लाते हो ना तो ऐसे ही आपको छांट देंगे वो लोग, मतलब 30 नंबर लाना कंपलसरी है। अब 30 से ज्यादा जितना आ सके, ठीक है, ये चीज है। बस आपको सेक्शन 1 देना है डीबी के अंदर। अब देखो सेक्शन 1 के अंदर भी 5 सब्जेक्ट आते हैं, पता है क्या?
आपको 45 मिनट्स मिलेंगे, 60 क्वेश्चंस के लिए 45 मिनट मिल जाते हैं। उसके अंदर आपको मैथ के 20 क्वेश्चंस रहते हैं और मैथ 20 क्वेश्चंस ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है सेक्शन 1 के अंदर। साइंस के 10 क्वेश्चन होते हैं, इंग्लिश के 15 क्वेश्चन, रीजनिंग के 10 और जीके के 5 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। और एससी एसटी को 27 नंबर कम से कम लाना और यूआर को, ओबीसी को, ईडब्ल्यूएस को 30 नंबर। और ये सारे जो है ना 10th level के क्लास के बेस पे होते हैं, ठीक है। तो ये उनका ओवरव्यू। आप कहोगे सर मैथ में कौन कौन से चैप्टर है, साइंस, इंग्लिश, रीजनिंग में कौन कौन से चैप्टर है, तो ये सभी का पीडीएफ मैं बना के आपको telegram पे अपलोड कर दूंगा जस्ट आज ही नाइट में। तो telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में। वहीं पे जीडी के बारे में बात कर ले तो यहाँ पे 2 रिटन टेस्ट होते हैं एक ही टाइम पे। आप इंटर करोगे तो जो डीबी में भी हुआ ना आपका सेक्शन 1, तो वो देखो यहाँ पे लिख रखा है आपको जीडी, यहाँ पे देखो, यहाँ पे जीडी के अंदर सेक्शन 1, देखो ये जो येलो कर्सर दिख रहा होगा, सेक्शन 1 प्लस सेक्शन 2 दोनों देना होता है इनको, ठीक है। सेक्शन 1 और सेक्शन 2 क्या होता है भाई, दोनों देना होता है। अब ये सेक्शन 1 2 क्या है मैं बताता हूं आपको। सेक्शन 1 तो आपको पता है ना कि 60 मार्क्स के एग्जाम होते हैं जनाब, ठीक है। अब सेक्शन 2 जो है देखो नीचे दे रखा है 50 मार्क्स का एग्जाम होता है, दोनों में पास होना कंपलसरी है। मान लो सेक्शन 1 के अंदर 60 में 60 स्कोर कर लो और सेक्शन 2 के अंदर आपको ना कम से कम यूआर को, ओबीसी को, एससी, यूआर, ओबीसी, डब्ल्यूएस को 20 नंबर कम से कम लाने हैं। आप सोचते हो कि 18 नंबर ला देंगे और हम कट ऑफ पार भी कर जाते हैं फाइनली, तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो इनका कुछ पासिंग क्राइटेरिया उनको फॉलो करना होता है, ठीक है। बाकी जो कट ऑफ जाएगा वो तो एंड का गेम है। फिलहाल आपको देखो सेक्शन 1 जो डीबी के लिए मैंने बताया सेम चीज है, मैथ, इंग्लिश, साइंस, रीजनिंग वो अलग चीज है। अब सेक्शन 2 में आपसे जो पूछा जाएगा मैथ के 25 क्वेश्चन, फिजिक्स के 25 क्वेश्चन, ये जो होते हैं प्लस 12th class के बेसिस पे आते हैं मैथ और फिजिक्स। सेक्शन 2 के अंदर मैथ और फिजिक्स वो आपका 12th class का आएगा। बाकी सेक्शन 1 का जो मैथ, साइंस, रीजनिंग, इंग्लिश जो भी होगा वो 10th class के लेवल का होगा। टेंशन ना लो, हर चीज मैं पढ़ाता हूं। अभी yantrik के बारे में बात कर ले तो यहाँ पे बहुत सारे सेक्शंस आपको दिख रहे होंगे, तो डरना मत। yantrik के अंदर 3 टाइप्स के पोस्ट होते हैं। पहला होता है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, दूसरा होता है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, तीसरा होता है मैकेनिकल इंजीनियरिंग। अब जो आपका ट्रेड है उसके अकॉर्डिंग आप फॉर्म अप्लाई करोगे, क्लियर। अगर आप देखो yantrik के लिए अप्लाई कर रहे हो किसी भी ट्रेड के लिए, सबसे पहले आपको एट the time आपको सेक्शन 1 देना है और फिर उसी के जस्ट कुछ ही सेकंड के बाद आपको या तो सेक्शन 3 देना पड़ेगा अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का दे रहे हो एग्जाम, तब सेक्शन 3 देना पड़ेगा, ठीक है। अगर वहीं पे आप इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का दे रहे हो तो सेक्शन 4 देना पड़ेगा। अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग से हो तो आपको सेक्शन 5 देना पड़ेगा। और इन सबका जो है ना, इन सब में आपको सेक्शन 3, 4, 5 में 20-20 नंबर लाने कंपलसरी है, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और यूआर को, और वहीं पे एससी एसटी को 17-17 मार्क्स लाने कंपलसरी है। तो ये जो था बेसिक सा चीज था, मैंने बता दिया। और सेक्शन 1 के अंदर आपको पता है 30 और 27 का जो खेल है वो कम से कम लाना आपको जरूरी है, बट इतने से कुछ होगा नहीं, सिलेक्शन होगा नहीं, ठीक है, फाइनली फेल ही हो जाओगे आप। अगर आप मान लो सेक्शन 1 के अंदर 30 ला देते हो और सेक्शन 2 3 सेक्शन 3 4 5 के अंदर 20 ला देते हो तो लिखा रहेगा आपके रिजल्ट के अंदर कि आप पास हो बट शॉर्टलिस्टेड नहीं हो स्टेज 2 के लिए, स्टेज 2 के लिए रनिंग के लिए नहीं बुलाएंगे। तो पास करके क्या फायदा कि अपना लिस्ट में नाम ही नहीं होगा। तो हमको पता है ना कि पास होने से मतलब नहीं है, लिस्ट में नाम आना चाहिए अपना, ठीक है। तो ये जो सीन था सिलेबस, बाकी डेप्थ में मैं आपको अपलोड कर दूंगा। अब सर सवाल ये आता है ना कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कहां से मिलेंगे, तो इसके लिए टेंशन ना लो कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कहां से मिलेंगे। यहाँ पे आप चाहो तो अमेज़न से, फ्लिपकार्ट से या फिर मार्केट से कोई बुक खरीद सकते हो। बट गाइस इतनी मैं बता दूं कि किसी भी बुक के अंदर डिट्टो मतलब सेम टू सेम वो क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, because इसके क्वेश्चंस बाहर आते ही नहीं है। जैसे ऑफलाइन एग्जाम में क्या होता है ना कि क्वेश्चन पेपर मिल जाता है, आप घर पे आ जाते हो तो फिर कुछ बुक्स वाले इकट्ठा करके एक बुक बना देते हैं। बट इसका क्या ना कि ऑनलाइन एग्जाम होता है और साथ में आंसर की भी नहीं देते ये लोग। जैसे एसएससी वगैरह का क्या होता है, आंसर की मिल जाता है तो फिर बुक वाले लेके वो सारे प्रिंट करके बुक बना देते हैं। बट इन सभी एग्जाम में आंसर की भी नहीं पता चलता है कि क्या क्या क्वेश्चन आए थे, तो सारे मेमोरी बेस्ड होते हैं। तो मतलब कह लो कि स्टूडेंट से पूछे हुए तो एक आइडिया लग जाएगा आपको, ब्रीफ आइडिया। बाकी कुछ क्वेश्चंस मेरे पास भी होते तो मैं आपको दे दूंगा, जो कि मुझे स्टूडेंट्स बताते हैं एग्जाम के बाद, मैंने इकट्ठा करके रख रखा है ताकि मैं आपको देते रहूंगा टाइम टू टाइम आपको सॉल्यूशंस के साथ, ठीक है। तो ये जो सोर्स मैंने बताया, या तो आप रफ आइडिया के लिए बुक से बुक बाई कर लो, थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा, या फिर मैं आपको यूट्यूब पे दे ही दूंगा। अब ये तीसरा चीज हुआ इंपॉर्टेंट बुक्स कहां से पढ़े। देखो सेक्शन 1 में जो 5 चीजें आती है सबको, gd/db yantrik सबको, यहाँ पे इंग्लिश, रुक जाओ, इंग्लिश अगर आपको पढ़ना है तो केडी पब्लिकेशन बुक ले लेना। अगर आपको केडी पब्लिकेशन नहीं आपके पास मान लो नहीं है, अगर आपने एसपी बख्शी ले रखी है, लूसेंट ले रखी है, ये 3 बुक ग्रामर के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। तीनों में से तीनों लेके आ, नहीं सर कोई एक बुक लो। बस मैं सबसे पहले नंबर देता हूं फर्स्ट में, मतलब फर्स्ट में अगर मैं रखना चाहूंगा तो आपको केडी पब्लिकेशन, इसमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी है, इडियम्स भी है आपको, और साथ में सिनोनिम्स एंटोनिम्स भी है, ग्रामर भी है। ये बुक सबसे बेस्ट है। इसके बाद आता है सेकंड में आपका एसपी बख्शी। केडी पब्लिकेशन अगर आप नहीं लेना चाहते हो तब आप एसपी बख्शी ले सकते हो, ठीक है। बट मैं आपको प्रीफर करूंगा कि आप, मैं करता हूं खुद की केडी पब्लिकेशन लेना, because ये बहुत ही बेस्ट बुक है। इसको पढ़ना तो मुश्किल है, बट आपको एक बार समझ में आ गया, आपको एक बार में समझ में नहीं आएगा, दो बार तीन बार करना होगा तो फिर आप रॉक कर दोगे हर एग्जाम में। अगर आपको केडी पब्लिकेशन नहीं लेना है, आपको एसपी बख्शी लेना है तो वो भी ले सकते हो। अगर ठीक है आपने पहले से लूसेंट ग्रामर ले रखा है तो ठीक है, वो भी आप पढ़ लो, कम से कम 5 से 6 बार चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी इन तीनों के अलावा किसी भी पब्लिकेशन को मैं रिकमेंड नहीं करता यहाँ पे, क्योंकि वो सारे बस पैसा कमाने का एक जरिया होता है उनका, ठीक है। कुछ भी सेट करके पकड़ा देते, थमा देते हैं कि लोग फंसे रहो आप। आगे देखो फिर अगर सेक्शन 1 के अंदर मैथ जो आता है उसके बारे में पढ़ना चाहते हो तो देखो मैं जो पढ़ा दूंगा A to Z study के ऊपर वो सफिशियंट है। अगर इसके बाद आपको प्रैक्टिस करने हैं तो या तो आप RS Agarwal book ले लो, RS Agarwal थोड़ा हाई लेवल पे चला जाएगा। अगर नहीं हो पाता है ना तो मैं बताता हूं आपको, एसएससी एमटीएस, एसएससी जीडी का जो एग्जाम होता है उसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लेके सॉल्व करते रहो। बाकी A to Z study पे मैंने जो पढ़ा रखा है वो पढ़ो। बाकी न्यू बैचेस जल्दी आएंगी, जल्द से जल्द मैं लॉन्च करने वाला हूँ नया बैच भी, आपको बहुत जल्द नोटिफाई कर दूंगा, उसमें आप पढ़ लेना, मैथ के आप मास्टर बन जाओगे अगर शुरू से फॉलो करते हो। अब एग्जाम के 10 दिन फॉलो करके सोचोगे कि मैथ 20 में 20 बना दे, कुछ नहीं होने वाला, मैथ टाइम मांगता है, ठीक है। तो ये जो चीज थी मैंने बता दी। रीजनिंग लिए कोई बुक मत लेना किसी भी पब्लिकेशन का, जस्ट मैं बता दूं आपको, आप जो मैं पढ़ाऊंगा वो पढ़ लेना, 10 क्वेश्चन आते हैं रॉक कर देना, 10 क्वेश्चन सेम टू सेम आएंगे, इसकी गारंटी। क्योंकि पिछली बार अभी जस्ट एग्जाम जो हुआ उसके बच्चे गवाह हैं कि सारे क्वेश्चंस वहीं से आ रहे थे, ठीक है, जहां से मैं पढ़ाया था मैथ और रीजनिंग, ठीक है, ऑलमोस्ट सारे वहीं से आ रहे थे। साइंस भी मैंने ऑलमोस्ट करा रखा था, आयुष सर जो जीके कराए थे वहीं से भी क्वेश्चन आ रहा था। फिर भी चलो मैं ये नहीं कहूंगा कि 100% आ गया था, बट मोस्टली क्वेश्चंस आए थे वहां से, ठीक है। 100% क्वेश्चन आ जाएगा ना अगर, तो मेरे ऊपर केस हो जाएगा, किसी के ऊपर भी अगर आ जाए तो केस हो जाएगा, भाई क्वेश्चन तुमको पहले से कहां से पता चला। बट फिर भी जो टॉप 500 का जो मैंने पीडीएफ दिया था, बहुत सारे क्वेश्चन डायरेक्टली उठा उठा के, हाँ किसी किसी शिफ्ट में एक भी क्वेश्चन नहीं आया था, एक दो शिफ्ट ऐसा भी था कि जीके का टॉप 500 से एक क्वेश्चन नहीं आया था, तो फिर वो बैड लक था, ये चीज कहते हैं। बट मोस्टली शिफ्ट में मोस्टली क्वेश्चंस अपने पढ़ाए हुए आए थे, ठीक है। तो ये जो चीज था मैंने बताया। साइंस लेना आपको साइंस सेक्शन 1 के लिए, तो एक लूसेंट एक पब्लिकेशन है, लूसेंट साइंस आता है, ठीक है, जिसके अंदर physics chemistry math biology, sorry physics chemistry biology वगैरह सब कुछ रहता है डेप्थ में, वो पढ़ लो, अभी बहुत टाइम में पढ़ सकते हो आप लोग। या फिर आपको लूसेंट साइंस बहुत ही हार्ड लगता है पढ़ने में, तो स्पीडी का एक अलग से साइंस आता है जिसमें वन लाइनर वन लाइनर रहेगा, मतलब डिटेल में नहीं रहता, सिर्फ वन लाइनर रहते हैं, उसको पढ़ लेना। बट जिन दोनों में से अगर कोई भी एक बुक लेते हो ना तो अच्छे से पढ़ना, ठीक है, कोई एक ही लेना, दोनों मत लेना। अब जीके पढ़ना चाहते हो तो 5 क्वेश्चन आते हैं बस, लूसेंट जीके बुक डेली आधा घंटा 45 मिनट पढ़ते रहो, ठीक है। जो जो टॉपिक आपको अच्छा लगता है पढ़ लेना, because GK का कोई फिक्स नहीं है कहां से क्या पूछ दे, बस आपका काम है पढ़ते रहो, बेसिक जीके क्लियर करो। बाकी यूट्यूब से भी पढ़ लेना कुछ, जैसे हम लोग दे देते हैं एग्जाम के टाइम पे, जैसे मैंने दे दिया था आपको टॉप 500 मोस्टली क्वेश्चन वहां से उठ के आ गया। तो इसलिए मैं बोलता हूँ जीके के लिए बहुत ज्यादा लोड ना लो, काफी है अपना भाई, ठीक है। A to Z study sufficient है रॉक कराने के लिए। बाकी वहीं पे physics and math section 2 के लिए चाहते हो जीडी वालों, तो देखो यहाँ पे ओनली फॉलो एनसीईआरटी, एनसीईआरटी को फॉलो करो, या फिर 11th 12th में जो पढ़ के आए हो उसको करो, नोट्स को करो, शॉर्ट तरीके से करो, ये सबसे बेस्ट मेथड है, बाकी कुछ नहीं है इधर उधर, ठीक है। बाकी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज लगाओगे उसमें क्लियर हो जाएगा, बट सबसे पहले आप एनसीईआरटी पढ़ो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वहीं पे yantrik के सेक्शन 3, 4, 5 के बारे में पढ़ना चाहते हो तो वो जो ट्रेड है, आपको मैं बताऊं कि ट्रेड वाली कोर्स क्लास कोई कराता नहीं है जनरल यूट्यूब के ऊपर, और कोई भी टीचर ऐसा नहीं कि specially coast guard special batch start कर रहा है yantrik के लिए, नहीं करते। तो मैं आपको कहना चाहता हूं कि आप yantrik के section 3, 4, 5 mechanical engineering, sorry electronics engineering, electrical engineering या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तीनों की जो है अपनी नोट्स आपने पढ़ के आए हो अपने कॉलेज से, वो पढ़ लो। अब साफ पढ़े ही नहीं तो फिर आपकी प्रॉब्लम है, कुछ गाइड वाइड खरीद के पढ़ लेना आप लोग, यही मैं कहना चाहूंगा।
तो ये जो चीज है, और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बाई कर लेना जिससे कि आइडिया लग सके कि एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे आते हैं, ठीक है। ये सभी चीजें इंपॉर्टेंट थी। और अंततः एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि टाइम टेबल अपने अकॉर्डिंग सेट करो। खास करके डीबी वालों को तो टेंशन बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन जीडी वालों और यहाँ पे yantrik वालों को टेंशन लेने की जरूरत है, because उनको डीबी के अंदर जो एग्जाम होता है वो भी देना होता है और सेक्शन 2, 3, 4, 5 अपना अलग अलग चीज है वो भी देना होता है। तो एटलीस्ट आपको जीडी वालों को ना 10 आवर्स पढ़ने पड़ेंगे, डीबी वालों को भी 8 आवर्स देना पड़ेगा और yantrik वालों को भी डेली 10 आवर्स देने पड़ेंगे, इससे कम पे कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। अब डीबी में आपको सबसे ज्यादा फोकस करना है मैथ पे, मैथ के बाद इंग्लिश पे, उसके बाद रीजनिंग पे। मैं ये चीज क्यों कह रहा हूं, उसके अकॉर्डिंग टाइम सेट करना। मैथ एटलीस्ट डेली आपको 2 से 2.5 घंटे पढ़ने चाहिए, इंग्लिश भी आपको 2 घंटे पढ़ने चाहिए, रीजनिंग आपको 1 our daily पढ़ने चाहिए, साइंस भी आपको 1 से 2 घंटे पढ़ने चाहिए। उसके अकॉर्डिंग आप सेट कर लो कि आपकी कैपेसिटी क्या है। हम स्टार्टिंग स्टेज में ही 2-2 घंटे मैथ पढ़े, हमारी क्षमता है नहीं, हमारी औकात है नहीं 2 घंटे, आज तक हमने 3 घंटे 4 घंटे पढ़े नहीं, हम एक ही बार हम 8 घंटा 10 घंटा कहां से पढ़े। मतलब स्टार्टिंग में अपनी कैपेसिटी से सेट करो, बट 10-12 दिन के अंदर ये चीज टारगेट को अचीव कर लेना कि हमको डेली 10 घंटा 8 घंटा 7 घंटा पढ़ना है, ठीक है। और साथ में मैं कहना चाहूंगा कि बेस्ट टेस्ट सीरीज लगाया करो। फिलहाल गाइस मैं कहूंगा कि आपको अभी टेस्ट सीरीज मत लगाओ, एग्जाम के 1-1.5 महीना पहले टेस्ट सीरीज लगाना शुरू करना। और बेस्ट टेस्ट सीरीज का टेंशन ना लो, आपका भाई जिंदा है अभी। बेस्ट टेस्ट सीरीज मैं आपको दूंगा लाके, इसकी गारंटी है, क्योंकि कंटेंट जो होता है मैं टेस्ट सीरीज का रॉक कर देता है। पिछली बार टेस्ट सीरीज के अंदर साइट का कुछ इशू आया था, बट कंटेंट बेस्ट था। ये सारे बच्चे गवाह हैं, सारे एग्जाम देने के बाद आके ना बहुत ही मस्त थे कि सर बताओ मुझे आपसे मिलना है, आपके टेस्ट सीरीज से एग्जैक्टली क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। टेंशन ना लो, इस बार हर बार करना क्या है ना, मुझे मेरा काम है कि हर बार मैं अपने आप को इंप्रूव करते रहता हूं, तो इस बार भी कुछ अच्छे से इंप्रूवमेंट करके आएंगे हम लोग। और इस बार की जो टेस्ट सीरीज आएगी ना वो धमाल मचाएगी, तो समझ लेना, क्योंकि पिछली बार से इस बार आपका एग्जाम का थोड़ा सा पैटर्न चेंज हो गया था। इंग्लिश के अंदर पैसेज वगैरह पूछ लिया था, जीडी के सेक्शन 2 का जो मैथ है वो जो है ना सेक्शन 1 के मैथ जैसा पूछ लिया गया था। तो ये सभी चीजें हैं, तो थोड़ा बहुत ही हमेशा नखरा करता है कोस्ट गार्ड का सिलेबस, तो अपने आप को मैनेज करके चलना है, वेल मेंटेन करके चलो, आपका एग्जाम अच्छे से निकल जाएगा। और हाँ, डेली 10 से 10 घंटा 8 घंटा पढ़ने की आदत डालो। बाकी गाइस हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं बताऊंगा जरूर।